नमस्कार, Jeet Classes Bhopalgarh के YouTube चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज अपन राजस्थान कलासंस्कृति का जो टॉपिक लेने जा रहे हैं उसमें नेक्स्ट क्वेश्चन करने जा रहे हैं राजस्थान कला और संस्कृति के। तो क्वेश्चन इससे पहले 25 क्वेश्चन अपन वो किए थे, 26 से आज शुरू करते हैं। पूर्व मध्यकालीन राजस्थान की धार्मिक स्थिति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? किस काल की बात चल रही है? पूर्व मध्यकालीन राजस्थान में धार्मिक स्थिति के बारे में बात चल रही है। कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना। इस युग में राजस्थान में ब्रह्मा सर्वोच्च देवता के रूप में पूजे जाते थे। दूसरा है पुष्कर, बसंतगढ़, कुसमा सिरोही, कुसमा सिरोही में ब्रह्मा के प्राचीन मंदिर मिले हैं। पुष्कर, बसंतगढ़ और कुसमा सिरोही में ब्रह्मा के प्राचीन मंदिर मिले हैं। इस युग में राजस्थान के पूर्वी क्षेत्र में, पूर्वी राजस्थान में सौर संप्रदाय यानी सूर्य की उपासना से संबंधित, सूर्य की उपासना से संबंधित सर्वाधिक लोकप्रिय था। नेक्स्ट है मानमोरी स्तंभ लेख व कोशवर्धन में सूर्य के वंदनीय स्वरूप का उल्लेख मिलता है। तो इसमें अपन को बताया कौन सा गलत है। तो इस युग में, कौन से युग में? पूर्व मध्यकाल में राजस्थान में ब्रह्मा सर्वोच्च देवता के रूप में थे, बिल्कुल। पुष्कर, बसंतगढ़ और कुसमा सिरोही में ब्रह्मा जी के प्राचीन मंदिर स्थित है। इस युग में राजस्थान के पूर्वी क्षेत्र में सौर संप्रदाय यानी सूर्य के संबंधित लोकप्रिय देवता थे, तो ये बात गलत है। और मानमोरी स्तंभ लेख व कोशवर्धन में सूर्य के वंदनीय स्वरूप का उल्लेख मिलता है, ये भी सही है। अपन को गलत छांटना है, इसलिए अपन का ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? 3 नंबर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट इससे संबंधित फैक्ट के बारे में बात करते हैं। पूर्व मध्यकालीन, पूर्व मध्यकालीन राजस्थान के, पूर्व मध्यकालीन राजस्थान के पश्चिम और दक्षिणी क्षेत्र में सौर संप्रदाय संबंधित लोकप्रिय संप्रदायों में से एक था, यानी सूर्य से संबंधित। इसमें अपन को कहा गया गलत था ये, क्यों कि ये पूर्वी क्षेत्र बताया गया। सौर संप्रदाय का संबंध पूर्वी क्षेत्र में लोकप्रिय, ये पूर्वी में नहीं है, तो किस क्षेत्र में है? पश्चिमी और दक्षिणी क्षेत्र में है। नेक्स्ट है 1013 ईस्वी के पोकरण स्तंभ लेख का आरंभ सूर्य वंदना कब का है? 1013 ईस्वी। पोकरण स्तंभ लेख, पोकरण स्तंभ लेख का आरंभ किससे होता है? सूर्य की वंदना से, ओम नमः सूर्याय से होता है। पोकरण स्तंभ लेख के बारे में बताया गया कि ये सूर्य वंदना से इसमें शुरुआत होती है।
सातवीं से बारहवीं सदी तक अर्बुद मंडल यानी आबू, अर्बुदा किसका प्राचीन नाम? आबू का। अर्बुद मंडल एवं मारवाड़ क्षेत्र में अनेक सूर्य मंदिर प्राप्त हुए हैं। सातवीं से बारहवीं शताब्दी राजपूत काल उस संबंधित आबू और मारवाड़ क्षेत्र में अनेक सूर्य को समर्पित मंदिर मिले हैं। बूढ़ा बूढ़ादीत का बूढ़ादीत स्थान है कोटा में। बूढ़ादीत का एक सूर्य मंदिर है नौवीं शताब्दी का। बूढ़ादीत बूढ़ादीत का है कोटा। बूढ़ादीत का सूर्य मंदिर किस काल का है? नौवीं शताब्दी का सूर्य मंदिर है, जो जो चतुर्वेद हरिहर पितामह मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से? बूढ़ादीत का जो सूर्य मंदिर है कोटा में नौवीं शताब्दी का, उसे और क्या कहा जाता है? चतुर्वेद हरिहर पितामह मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। मारवाड़ में भीनमाल क्षेत्र में, भीनमाल क्षेत्र के सूर्य उपासना का लोकप्रिय केंद्र था। मारवाड़ क्षेत्र में भीनमाल, भीनमाल जिसे वेनसांग ने पिल्लोमोलो कहा था, उसे भीनमाल क्षेत्र किसका प्रमुख केंद्र? सूर्य उपासना का प्रमुख केंद्र माना जाता है। और यहाँ गुर्जर प्रतिहारों ने जगत स्वामी नामक सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया था। कौन सा मंदिर? जगत स्वामी का। कहां पर? भीनमाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सी शब्दावली विष्णु संप्रदाय से संबंधित है? थापन, तो पहला दिया है थापन, फिर है नवर्ण परिणाम, सात्रिया, तो ये सारे हैं, तो उपयुक्त सभी इसमें राइट हो जाएगा। क्या है ये, इनके बारे में अपन बात करते हैं। विष्णु संप्रदाय में नामकरण, विवाह, अंत्येष्टि आदि संस्कार संपन्न कराने वाला वर्ग थापन कहलाता है। यानी विष्णु संप्रदाय में नामकरण है, विवाह है और अंत्येष्टि संबंधी जो संस्कार संपन्न करा जो करवाने वाला व्यक्ति है, जो वर्ग होते हैं, जैसे अधिकतर हिंदुओं में ये जो ब्राह्मण लोग होते हैं, उसी प्रकार वैसे हिंदुओं में ही है ये भी। देखिए विष्णुओं में कुछ अलग है, इसमें नामकरण, विवाह और अंत्येष्टि संबंधी जो संस्कार संपन्न कराने वाले व्यक्ति होते हैं वो वर्ग विशेष होता है, उसे थापन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? थापन। इंपॉर्टेंट शब्दावली है, ध्यान रखना इसका। इस संप्रदाय में अभिवादन यानी किसी का अभिवादन करना, तो इसलिए ये शब्द है, शब्द है नवर्ण प्रणाम। अभिवादन के लिए नवर्ण प्रणाम। और प्रतिवचन, जो अभिवादन करता है उसके बाद में जो सामने वाला प्रतिवचन के रूप में क्या बोलते हैं? विष्णु ने या जाम्भोजी ने। यानी नवर्ण किसको? विष्णु जी को और जाम्भोजी को, ये प्रतिवचन बोले जाते हैं। विष्णुई मूर्ति पूजन नहीं करते, मूर्ति पूजा इनमें नहीं होती। अतः जाम्भोजी के मंदिरों व सात्रिया, छोटे मंदिरों को सात्रिया भी कहा जाता है, में किसी प्रकार की मूर्ति नहीं होती।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गागरोन किले के संबंध में कुछ तथ्य दिए हुए हैं, इन पर विचार करना है और उत्तर देना है। यह एक जल दुर्ग है। कौन सा दुर्ग? गागरोन दुर्ग। इसके बारे में ये एक जल दुर्ग है, ठीक है। यहाँ संत सूफी संत मीठे शाह की दरगाह है। सूफी संत मीठे शाह की दरगाह कहाँ है? तो ये गागरोन दुर्ग में है। यहाँ के विशिष्ट स्थलों में औरंगजेब द्वारा निर्मित बुलंद दरवाजा प्रमुख है, बिल्कुल यह भी ठीक है। और अकबर ने अबुल फजल के बड़े भाई फैजी, अकबर ने किसको? अबुल फजल अकबर के नौ रत्नों में से एक था। और अबुल फजल का भाई फैजी भी अकबर के दरबार में था। और अबुल फजल और फैजी राजस्थान के किस क्षेत्र से है? तो ये नागौर के थे। अकबर के, अकबर ने अबुल फजल के बड़े भाई फैजी को गागरोन दुर्ग जागीर के रूप में दिया था। तो इसमें यह गलत है, तो अपन को गलत, हाँ इसमें एक दो और तीन कोर्ट में उत्तर देना है, तो एक दो और तीन, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? तीन नंबर हो जाएगा। इसमें फैजी को नहीं दी थी गागरोन की जागीर, गागरोन की जागीर दी थी पृथ्वीराज राठौड़, डिंगल का हेरोस पृथ्वीराज राठौड़, बीकानेर का कल्याणमल का पुत्र और रायमल का भाई पृथ्वीराज राठौड़, जिसने ग्रंथ लिखा था वेली कृष्ण रुक्मिणी। इस ग्रंथ को पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा जाता है। नेक्स्ट, फैजी किसका भाई? अबुल फजल का बड़ा भाई फैजी। अकबर की भेंट, फैजी से अकबर की भेंट कहाँ होती है? गागरोन के किले में। कब? पंद्रह सौ ईस्वी में, जब अकबर चित्तौड़ अभियान के लिए जा रहे थे, उन दिनों यहाँ अकबर रुके थे गागरोन के दुर्ग में, उसी समय फैजी यहाँ मिला था। और फिर है अकबर, अकबर ने गागरोन का दुर्ग, अकबर ने गागरोन का दुर्ग बीकानेर के राजा कल्याणमल के पुत्र भक्त कवि और वीर योद्धा पृथ्वीराज राठौड़ को जागीर के रूप में दिया था। वेली कृष्ण रुक्मिणी जो कृष्ण और रुक्मिणी के विवाह की जो गाथा है, गाथा है, इस ग्रंथ की रचना भी इस पृथ्वीराज राठौड़ ने गागरोन दुर्ग में ही की थी। तो ये गागरोन की जागीर अकबर ने किसे दी? तो पृथ्वीराज राठौड़ को, बीकानेर के पृथ्वीराज राठौड़, इन कल्याणमल का पुत्र और रायमल का भाई। फिर है ये जल दुर्ग आहू और काली सिंध नदियों के संगम पर स्थित है और आहू और काली सिंध नदियों का पवित्र संगम स्थल स्थानीय भाषा में क्या कहलाता है? आहू और काली सिंध नदियों की संगम पर जो गागरोन का दुर्ग है और जहां आहू और काली सिंध नदियां मिलती है, इस पवित्र स्थान को कहा जाता है सामेल जी। इस पवित्र स्थान को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? सामेल जी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राजस्थानी शब्दावली का कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? कौन सा युग्म है वो सुमेलित नहीं है?
अदरानी, तो अदरानी शब्द है तो आगे लिखा है पुरानी जूतियां। फिर है टप्पारा, टप्पारा क्या है? कालबेलियों द्वारा सांप को रखने का ढक्कनदार पात्र, टप्पारा। फिर है पिलसोद, पिलसोद पित्तल का बना दीप स्तंभ। और फिर है अर, अरडाव, अरडाव क्या है? आगे इसे इसमें क्या लिखा है? दक्षिण पश्चिम दिशा से चलने वाली हवाएं। तो इसमें गलत छांटना है, कौन सा गलत है? तो इसमें गलत है ऑप्शन नंबर चार। अदरानी क्या है? पुरानी जूतियों को कहा जाता है अदरानी। टप्पारा क्या है? कालबेलिया जाति के लोग है, सांप को जो एक ढक्कन द्वार ढक्कन युक्त पात्र होता है उसमें सांप रखे जाते हैं, उसको कहा जाता है टप्पारा। टप्पारा ध्यान रखना, टप्पारा। पिलसोद, पिलसोद क्या है? तो पित्तल का बना दीप स्तंभ है वो पिलसोद कहलाता है। लेकिन ये क्या है? अरडाव, अरडाव क्या है? दक्षिण पश्चिम दिशा से चलने वाली हवाएं। तो दक्षिण पश्चिम जरूरी नहीं है इसमें, ध्यान रखना, तेज गति से चलने वाली हवाएं वो कहलाती है अरडाव। तो इसीलिए ये ऑप्शन नंबर चार गलत है इसमें। भयंकर ध्वनि, भयंकर ध्वनि करने वाली हवाएं बहुत तेज गति से चलती है और ध्वनि के साथ चलने वाली हवाएं तो क्या कहलाती है? अरडाव कहलाती है। दक्षिण पश्चिम जो मानसून वाली दिशा है, दक्षिण पश्चिम मानसून, दक्षिण पश्चिम दिशा से चलने वाली हवाएं जिसे समुद्री, जिसे समुद्री या समुद्री, समुद्री, समुद्री या समुद्री भी कहा जाता है। दक्षिण पश्चिम समुद्री हवा यानी समुद्र की ओर से आने वाली हवा, उसी से शब्द बना है समुद्री, ठीक है। तो ये मानसूनी हवा है। और राजस्थान में हवा से संबंधित अन्य प्रचलित नाम क्या है? तो लू। लू क्या है? जेठ यानी अत्यधिक गर्मी वाला महीना, जेठ मास में गर्म तेज झोंकों वाली हवाएं क्या कहलाती है? लू। फिर है धरो या धरऊ, क्या है ये? धरो या धरऊ, उत्तर दिशा से चलने वाली हवाएं, उत्तर दिशा से चलने वाली हवाएं क्या कहलाती है? तो धरो या धरऊ कहलाती है। आथुनी वायु, आथुनी वायु किसे कहा जाता है? पश्चिम दिशा की वायु, पश्चिम दिशा से चलने वाली वायु क्या कहलाती है? आथुनी वायु। और लंकाऊ या दिखणाद, दिखणाद या लंकाऊ, दक्षिण दिशा से चलने वाली हवाएं, दक्षिण दिशा से चलने वाली हवाएं क्या कहलाती है? लंकाऊ या यानी लंका, लंका किधर है? भारत के दक्षिण में है, तो लंकाऊ या दिखणाद कहा जाता है। दिखणाद, वैसे दिखणाद एक दिशा होती है, उस दक्षिण दिशा को ही दिखणाद बोला जाता है। राजस्थानी में दिखणाद है, दक्षिण दिशा को ही माना जाता है। यूनेस्को ने किस नृत्य को 2010 में सांस्कृतिक विरासत की सूची में सम्मिलित किया है? तो यूनेस्को ने 2010 में कालबेलिया नृत्य को सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया है। कौन सा नृत्य? कालबेलिया नृत्य।
और इसके बाद में इससे संबंधित फैक्ट है, कालबेलिया नृत्य इस जाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। इसमें महिलाएं कालबेलिया नृत्य कौन करती है? कालबेलिया ये महिलाएं करती है। कालबेलिया जाति की महिला है वो नृत्य करती है। और पुरुष क्या करता है इसमें? बीन पर मधुर धुन निकालते हैं, बीन बजाते हैं। बीन, बीन पर, बीन किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? तो सुशील वाद्य, फूंक से बजाया जाने वाला वाद्य है। तथा भपंग वादन, बीन और भपंग बजाए जाते हैं। और भपंग और अपंग ये भी सुशील वाद्य में आता है। कालबेलिया नृत्यांगना, कालबेलिया नृत्यांगना कौन है? गुलाबो। गुलाबो कालबेलिया को विश्व प्रसिद्ध करने वाली नृत्यांगना कौन है? तो ये गुलाबो है। गुलाबो वैश्विक ख्याति प्राप्त है। ये लोग भर्तृहरि, ये किन की गाथा सुनाते हैं? तो भर्तृहरि की गाथा, शिवाजी का ब्यावला आदि गाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विकल्प का युग्म शोक, शोक या गमी के रस्म, शोक या गमी की रस्म है, वो कौन सा युग्म है? बन्नावा, छिक्की और सूझ, फिर है लेण, लापा और मुकान, फिर है अंगवारी, ओजू और गागरानो, ढूंढ, लहास और डांगड़ी रात। तो इसमें डांगड़ी रात ये तो विवाह से संबंधित नहीं है। इसमें क्या है? डांगड़ी रात किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद में जो बारह दिन किए जाते हैं, बारहवें से एक दिन पहले जो जागरण का आयोजन होता है उसे कहा जाता है डांगड़ी रात। और लहास यानी वो देह, मृत देह को लहास बोलते हैं। ढूंढ, ढूंढ होली पर की जाती है, छोटे बच्चों की ढूंढ निकाली जाती है होली पर। ये गमी का त्योहार नहीं, ये रस्म गमी की नहीं है, बाकी ये दोनों गमी की है लेकिन ये गमी की नहीं है। अंगवारी, ओजू और गागरानो। फिर है इसमें ध्यान रखना लेण, लापा और मुकान, ये तीनों किस प्रकार के हैं? गम या शोक से संबंधित रस्म है। चलो देखते हैं। सगे संबंधियों को मृत्यु भोज के साथ दिया जाने वाला लोटा, मृत्यु भोज के बाद में जो लोटा दिया जाता है, जो उनको सगे संबंधियों को बर्तन दिए जाते हैं, भेंट दी जाती है, उसे लेण कहा जाता है, उसे कहा जाता है लेण। और मृतक को, मृतक व्यक्ति है उसके पुत्र या निकट संबंधी या भाई भतीजा द्वारा जो अग्नि दी जाती है उसे लांपा कहा जाता है, उसे कहा जाता है लांपा। और मृतक के पीछे उसके संबंधियों को संवेदना प्रकट करने की क्रिया मुखान कहलाती है। संवेदना प्रकट करने की क्रिया क्या कहलाती है? मुखान कहलाती है। शोक या गमी से संबंधित अन्य कौन सी रस्में है? तो एक होता है मोसर, मृत्यु बोझ को कहा जाता है मोसर। और अगर किसी व्यक्ति का व्यक्ति जीवित है और उसका मृत्यु बोझ किया जाता है उसे जोसर कहा जाता है। उठावना, और फिर है बिखेर, आदि श्राद्ध, सात्रवाड़ो, सात्रवाड़ो सही है, सात्रवाड़ो। और फिर है गड़ोटियो, ढींचो, दोवणिया और पानीवाड़ा। ये शोक या गम से संबंधित राजस्थान क्षेत्र में प्रचलित रस्में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गोठ, दो सूचियां दी गई है, इसमें दिया है गोट, गायरी, ओठी और चारवादार। तो इसको सुमेलित करना है। तो गोठ किसे कहेंगे? गोठ तो ऐसे गांव गुर्जरों द्वारा गायों की रक्षा के लिए कुछ गांव बसाए गए, उन्हें कहा जाता है गोठ। तो एक में क्या हो जाएगा? चार। गायों के पालनार्थ, पालनार्थ यानी गायों के पालन के लिए गुर्जरों द्वारा बसाए गए गांव क्या कहलाते हैं? वो गांव गोठ कहलाते हैं। गायरी क्या है? गायरी, गायरी होता है भेड़ बकरियां पालन करने वाला, भेड़ बकरियों का पालन पोषण करता है वो क्या कहलाता है? गायरी कहलाता है। तो एक में चार नंबर हो गया और दो, दो में दो। और ओटी किसे कहेंगे? तो ऊंट का सवार क्या कहलाता है? ऊंट का सवार ओटी कहलाता है। ये हो गया। और चारवादार, चारवादार क्या होता है? घोड़े की सेवा टहल करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? तो चारवादार कहलाता है। ऑप्शन नंबर एक अपन का सही हो जाएगा। भेड़ बकरियों को चराने वाले एवालिया, ग्वालिया या गायरी कहलाते हैं। घोड़ों को प्रशिक्षित, घोड़ों को प्रशिक्षित करने वाले व्यक्ति को फेरणिया कहा जाता है, फेरणिया। तथा घोड़े के लक्षण जानने वाले व्यक्ति को सलालो, सलालोत्री, सलालोत्री। घोड़ों को प्रशिक्षित करने वाला फेरणिया और घोड़ों के लक्षण जानने वाला व्यक्ति सलालोत्री कहलाता है। सलालोत्री शब्द संस्कृत भाषा में सालिहोत्री कहलाता है, सालिहोत्री शब्द से बना है। सालिहोत्री संस्कृत शब्द है, इसका अपभ्रंश शब्द बना है सला, सलालोत्री, सलालोत्री शब्द। ऊंट के सवार को सांडवी सवार, सांडवी सवार और सूत्र सवार, सूत्र सवार या ओठी। तो संस्कृत से शब्द बना है ऑस्ट्रिक, ऑस्ट्रिक शब्द से अपभ्रंश बनकर शब्द बना है ओठी। ये ऊंट सवार व्यक्ति को कहा जाता है। ऊंट, ऊंट की देखभाल करने वाले व्यक्ति के लिए राइका, रेबारी, राई या राईजी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयपुर में सूरत खाना, जयपुर में सूरत खाना नाम क्या है? सूरत खाना क्या बनाई जाती है? सूरत यानी चित्र बनाए जाते, जहां चित्रकार चित्रों का निर्माण करते वो चित्रशाला। जयपुर में सूरत खाना स्थापना किसके शासनकाल में की गई? कौन जयपुर के शासक थे जिसके काल में जयपुर में सूरत खाना यानी चित्रशाला का निर्माण किया गया? तो इसमें ऑप्शन है सवाई माधो सिंह प्रथम, महाराजा सवाई जय सिंह प्रथम, महाराजा सवाई ईश्वरी सिंह और सवाई प्रताप सिंह। तो ये सवाई जय सिंह प्रथम के काल में बनी है सूरत खाना। ये सूरत खाना जय सिंह प्रथम, सवाई जय सिंह प्रथम के काल में इसका निर्माण किया गया, यानी चित्रशाला का निर्माण किया गया। हाँ, सवाई जय सिंह प्रथम, सवाई जय सिंह प्रथम सोलह सौ निन्यानवे से सत्रह सौ तैयलीस, ये इनका काल है। के समय चित्रों में मुगलों का प्रभाव दिखाई पड़ता है। सवाई जय सिंह प्रथम के काल से यहाँ के चित्रों में मुगल प्रभाव शुरू हो गया था। मोहम्मद शाह और साहिब राम इस समय के दरबारी चित्रकार थे। तो जय में, जयपुर में जो चित्रशाला का निर्माण करवाया, सूरत खाना का निर्माण करवाया किसने? सवाई जय सिंह प्रथम ने। और इसके काल में मुगल प्रभाव दिखाई देता है। और यहाँ इस समय के चित्रकार, दरबारी चित्रकार कौन थे? तो मोहम्मद शाह और साहिब राम। सवाई जय सिंह प्रथम के दरबारी कवि शिवदास राय, शिवदास राय ब्रज भाषा, ब्रज भाषा में तैयार करवाई गई सचित्र पांडुलिपि, क्या नाम है? सरस, सरस रस, जिसका नाम है सरस रस, सरस रस, इसका नाम है सरस रस। इस ग्रंथ, इस ग्रंथ इसने सरस, सरस रस है, सरस रस ग्रंथ सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में, जिसमें क्या है, इन कृष्ण विषय के चित्र पूरे पृष्ठों पर अंकित है। यानी किसके काल में? सवाई जयसिंह प्रथम का दरबारी कविता शिवदास राय, जिसने ब्रज भाषा में क्या लिखा? ब्रज भाषा में एक रचना लिखी सचित्र, यानी चित्रों सहित रचना पांडुलिपि, जो हाथ से लिखी गई पुस्तक होती है उसे पांडुलिपि कहा जाता है। और सरस रस नामक ग्रंथ, सरस रस नामक ग्रंथ किसका है? तो शिवदास राय का है। कब लिखा? सत्रह सौ सैंतीस में। इसका संबंध किससे है? तो कृष्ण विषय चित्र है पूरे पृष्ठ पर, यानी उसके पुस्तक के पृष्ठ पर कृष्ण से संबंधित चित्र अंकित है।
इनके समय रसिक प्रिया, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, गीत गोविंद, बारह मासा, नवरस और रागमाला आदि चित्र चित्रित किए गए। तो ध्यान रखना यह भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असत्य बताना, असत्य का चुनाव करना है। पीतल के बर्तनों पर मुरादाबादी का कार्य जयपुर में किया जाता है। कोपतगिरी का काम जयपुर और अलवर में बहुतायत से होता है। बीकानेर की कशीदे वाली जूतियां पूरे मारवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। फिर है बीकानेर मुनवत्ती यानी उस्ता कला के नाम से भी प्रसिद्ध है। तो इसमें पीतल का मुरादाबादी कार्य जयपुर बिल्कुल ठीक है। कोपतगिरी या इसको बोलते हैं तैनिसा का कार्य, कोपतगिरी या तैनिसा का कार्य ये होता है यानी फौलाद की वस्तुओं पर सोने के तार जड़ने की कला कोपतगिरी या तैनिसा का कार्य कहलाता है। ये जयपुर और अलवर का प्रसिद्ध है। बीकानेर की कशीदा वाली जूतियां ये बीकानेर की नहीं है, ये गलत है, तो मारवाड़ की है। बीकानेर मुनवत्ती कला के लिए जाना जाता है, इन उस्ता कला, हिसामुद्दीन उस्ता वगैरह यह है। ऊंट की कूपों पर जो चित्रकारी की जाती है उसे कहा जाता है उस्ता कला। तो ये सारे सही है, ये एक नंबर सही, दो सही है और चार सही है। तो सी नंबर ऑप्शन अपन का गलत छांटना है, तो ऑप्शन कौन सा राइट करेंगे, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। हाँ, इससे संबंधित बात अपन करते हैं। मारवाड़ क्षेत्र में देखो तो वो बीकानेर बताया गया, कशीदे वाली जूतियां बीकानेर की नहीं है, मारवाड़ की है। यानी भीनमाल जालोर की कशीदे वाली जूतियां पूरे मारवाड़ क्षेत्र में प्रसिद्ध है। बड्डू गांव नागौर इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना। बड्डू गांव नागौर में बनने वाली कशीदा युक्त जूतियां जूतियां एक परियोजना संयुक्त राष्ट्र यूएनडीपी के तहत चलाई गई। बड्डू गांव नागौर में यूएनडीपी की एक परियोजना चलाई गई, जहां की क्या प्रसिद्ध है, कशीदा युक्त जूतियां प्रसिद्ध है। जयपुर की नागरा, जयपुर की नागरा और जोधपुर की मोजड़ी जूतियां प्रसिद्ध है। जूते अथवा जूती के लिए, अब जूतों के लिए कौन कौन से शब्द प्रयुक्त किए जाते हैं, तो जरबा, ये जूतों या जूती के लिए शब्द प्रयोग हो रहे हैं, जरबा। फिर है पेजार, पग रखी, पग की यानी पैर की रक्षा करने वाली पग रखी, और पग रखा, मोचड़ी, मोचड़ी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। राजस्थान के पाली में स्थित वह मंदिर कौन सा है जिसे चतुर्मुख जिन प्रासाद कहा जाता है? यानी चौमुखा मंदिर, चतुर्मुख जिन प्रासाद, भगवान आदिनाथ की चतुर्मुख मूर्ति या चार मूर्तियों को सटा कर रखा गया चौमुखा मंदिर स्तंभों का वन कहा जाता है या त्रिलोक्य दीपक भी कहा जाता है। ये कौन सा मंदिर है? राता महावीर का जैन मंदिर, सांडेराव का शांतिनाथ जिनालय, सिरयारी जैन श्वेतांबर तेरहपंथी मंदिर और रणकपुर का आदिनाथ मंदिर। तो इसमें यह बात चौमुखा मंदिर राजस्थान में ये बात कही गई अपन को, रणकपुर का जैन मंदिर जो आदिनाथ को समर्पित है। इससे संबंधित और अपन बात करते हैं। रणकपुर पाली में स्थित आदिनाथ मंदिर के मूल गर्भगृह में आदिनाथ की पांच फीट की मूर्ति है। प्रतिमा कितनी? पांच फीट की आदिनाथ की मूर्ति है। यहाँ ऐसी कुल चार प्रतिमाएं चार दिशाओं में वो सटा कर यूं रखी गई। संभवतः इसीलिए इसे चतुर्मुख जिनालय जिन प्रसाद यानी चौमुखा मंदिर कहा जाता है, इसीलिए इसको चौमुखा मंदिर कहा जाता है। इसका निर्माण कार्य में शिल्पी कौन था? तो देप्पा, या आ सकता है देपाक, देपा या देपाक इसका शिल्पी था। देपाक शिल्पी था। इसके निर्देशन में निर्माण किसने करवाया? तो सेठ धरणकसा ने इसका निर्माण करवाया था। किसके काल में? महाराणा कुंभा के काल में इसका निर्माण हुआ। कौन सा मंदिर? रणकपुर का जैन मंदिर, जिसे चौमुखा मंदिर कहा जाता है। स्तंभों का वन, स्तंभों का अजायबघर, इन कितने स्तंभ है? चौदह सौ चौवालीस इसमें स्तंभ है। निर्माण कब हुआ? तो इससे पांच माइनस कर लेंगे, चौदह सौ उनचालीस ईस्वी में इसका निर्माण है। स्तंभों का अजायबघर कहे जाने वाले इस मंदिर को कवि माघ ने, भीनमाल का था कवि माघ, कवि माघ ने इस मंदिर को क्या कहा? तो त्रिलोक दीपक कहा। इस मंदिर को माघ ने क्या कहा? त्रिलोक दीपक कहा। और तथा विमल सूरी ने, विमल सूरी एक विमल उसाई नाम का दिलवाड़ा के मंदिरों में जो मंदिर है, तो विमल सूरी ने नलिनी गुल्फ, नलिनी गुल्फ विमान कहा। नलिनी गुल्फ विमान किसने कहा? विमल सूरी ने। विमल सूरी ने रणकपुर के जैन मंदिर को क्या कहा? नलिनी गुल्फ विमान, नलिनी गुल्फ विमान कहा। और कवि माघ ने क्या कहा? त्रिलोक दीपक, यानी त्रिलोक की दीपक कहा कवि माघ ने। किसे? रणकपुर के जैन मंदिर को। कौन सी नदी के किनारे है? तो मंथाई नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जयपुर के किस महल में चांदी के सबसे बड़े दो पात्र रखे गए हैं? चांदी के दो पात्र रखे गए हैं जयपुर के कौन से महल में, ये पूछा गया। मुबारक महल, सर्वतोभद्र, सर्वतोभद्र महल, रामबाग पैलेस और चंद्र महल। तो इसमें कौन से महल में ये चांदी के सबसे बड़े दो पात्र रखे गए हैं? तो इसमें ध्यान रखना, ये सर्वतोभद्र बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। तो सर्वतोभद्र नामक महल है, उसमें ये चांदी के दो पात्र रखे गए हैं। सिटी पैलेस में भी है ये। सर्वतोभद्र कहाँ है? मुबारक महल में, सिटी पैलेस में है। तो सर्वतोभद्र सर्वतोभद्र सभा मंडप में महाराजा माधो सिंह, ये माधो सिंह ने बनवाए थे चांदी के दो पात्र। तो 1902 में, 1903 का जो 1903 में यहाँ दरबार लगा, लेकिन 1902 में माधो सिंह कहाँ गए? इंग्लैंड गए। माधो सिंह 1902 में कहाँ गए? इंग्लैंड। इंग्लैंड यात्रा पर गए। उस दौरान गंगा जल से भरकर लेके गए अपने पीने के लिए पानी, और जो जल पात्र है, कलश है, ये चांदी के इतने बड़े बड़े कलश है, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड में ये दर्ज किए गए, क्योंकि चांदी के इतने बड़े जल पात्र विश्व में और कहीं नहीं मिले। सिटी पैलेस परिसर में ये बड़े दो पात्र है, कितने हैं? दो। कहाँ रखे गए हैं? सिटी पैलेस में दीवाने खास, सिटी पैलेस में स्थित है दीवाने आम, दीवाने खास। तो सिटी पैलेस में कौन से महल में? दीवाने खास महल में। दीवाने खास महल में जहां रखा गया उसे महाराजा सवाई जय सिंह ने उस दीवाने खास को क्या नाम दिया? सवाई जय सिंह ने वो नाम दिया सर्वतोभद्र। सर्वतोभद्र नाम दिया किसने? सवाई जय सिंह ने। किसे? जो सिटी पैलेस में स्थित है दीवाने खास, इस महल को सवाई जय सिंह ने सर्वतोभद्र नाम दिया और यहीं पर रखे हुए हैं ये चांदी के दो पात्र। जयपुर नरेश यहाँ कहां पर? सिटी पैलेस में जो दीवाने खास है यहाँ पर सर्वतोभद्र, यहाँ स्थान पर जयपुर नरेश यहाँ शरद पूर्णिमा को, शरद पूर्णिमा को दरबार लगाया करते थे। शरद पूर्णिमा की रात वर्ष में एक दिन इस प्रकार की रात है जिसमें सूर्य अपने पूर्ण सोलह कलाओं में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निर्गुण भक्ति द्वारा ईश साधना, तो एक इसमें चार फैक्ट दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, एक दो तीन चार फैक्ट दिए हुए हैं और इसमें पूछा गया ये सारे वर्णन है, ये किस संप्रदाय की विशेषता है, किस संप्रदाय से संबंधित है, ये बताना है। निर्गुण भक्ति द्वारा ईश साधना, ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिसमें निर्गुण भक्ति द्वारा ईश्वर की साधना की गई, यानी मूर्ति पूजा का विरोध है। एक विशेषता उस संप्रदाय की यह है, और विशेषता है सारी। ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिनकी ये सारी विशेषताएं हैं। भावावेश में धधकते अंगारों पर चलना। फिर है प्रवर्तक द्वारा जीवित समाधि ली गई, ये जो संप्रदाय चलाया उनके द्वारा जीवित समाधि ली गई। संतों की समाधि पर, समाधि पर मयूर पंख यानी मोर पंख, मयूर पंख से निर्मित पंखिया और नेजा, मयूर समाधि पर क्या है? मयूर पंख से निर्मित पंखिया व नेजा तथा दो नगाड़े रखे हुए हैं। ऐसा कौन सा संप्रदाय है? क्या क्या बात है? निर्गुण भक्ति द्वारा ईश वंदना, मूर्ति पूजा का विरोध और ददकते अंगारों पर जो नृत्य होता है जिसे अग्नि नृत्य बोलते हैं अपन, और प्रवर्तक ने जीवित समाधि ली, बिल्कुल। और संतान समाधि, समाधि पर क्या है? मयूर पंख से निर्मित पंखिया या नेजा तथा दो नगाड़े रखे हुए हैं। ऐसा संप्रदाय कौन सा है? तो ददकते अंगारों से आपको पता चल गया होगा कि कौन सा है। ये जसनाथी संप्रदाय है, कतरिया सर बीकानेर का। कहाँ का है? कतरिया सर बीकानेर का, जसनाथी संप्रदाय का। जसनाथी संप्रदाय के बारे में और कुछ फैक्ट देखते हैं। जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक जसनाथ जी, जिनके बचपन का नाम जसवंत था। जसनाथ जी का बचपन का नाम जसवंत था। जन्म कतरियासर बीकानेर में कार्तिक शुक्ल एकादशी को, कार्तिक शुक्ल एकादशी विक्रमी संवत पंद्रह सौ उनचालीस को, विक्रमी संवत पंद्रह सौ उनचालीस को। अगर ईस्वी में ज्ञात करना है तो इसमें से सत्तावन माइनस कर लेंगे। दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी ने जसनाथ जी से प्रभावित होकर इन्हें उन्हें कतरियासर के पास 500 बीघा भूमि दान दी थी। जसनाथ जी को सिकंदर लोदी ने, सुल्तान, दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी ने जसनाथ जी से प्रभावित होकर कतरियासर में इन्हें भूमि दान दी थी और यहीं पर इन्होंने जीवित समाधि ली। जसनाथ जी के उपदेश क्या कहलाते हैं? सिंबुदड़ा। जसनाथ जी के उपदेश सिंबुदड़ा या जो कोडा ग्रंथ है इसमें संग्रहित है। जसनाथ जी के उपदेश सिंबुदड़ा या दो ग्रंथ है, सिंबुदड़ा और कोडा, इन ग्रंथों में संग्रहित है। जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों के लिए कितने नियम है? छत्तीस नियमों का पालन किया जाता है। तो एक क्वेश्चन है, आई माता के कितने नियम है? तो ग्यारह नियम। और जसनाथ जी के कितने? छत्तीस नियम है। और चरणदासी संप्रदाय में कितने नियम होते हैं? तो बयालीस नियम होते हैं। और विष्णु संप्रदाय में उनतीस नियम। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं। हाँ, असुमेलित है युगम वो बताना है। गोगा जी का मेला, गोगा जी का मेला कब है? तो यहाँ दिया है आगे भाद्रपद कृष्ण नवमी। वीर तेजा जी का मेला इसमें दिया है भाद्रपद कृष्ण दशमी। फिर है बाबा रामदेव का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीय से एकादशी। फिर पाबू जी का मेला है, इसमें दिया है चैत्र अमावस्या को। पाबूजी कोलूमंड फलोदी, पाबूजी राठौड़, दांदल जी राठौड़ के पुत्र पाबूजी राठौड़, जिनका बताया है चैत्र अमावस्या को। तो इसमें कौन सा गलत है वो बताना है।
तो ध्यान देना, इसमें गोगा जी का जो मेला है भाद्र कृष्ण नवमी, जिसे अपन गोगा नवमी बोलते हैं, तो नौर हनुमानगढ़ में मेला बढ़ता है। नौर हनुमानगढ़ को दुर्मेड़ी भी कहा जाता है। और ददरेवा चूरू, ददरेवा चूरू जहां पर गोगा जी का जन्म स्थान है, इसे शीर्ष मेड़ी और मोहम्मद गजनवी से युद्ध करते हुए सिर कहाँ गिरा, तो शीर्ष मेड़ी ददरेवा चूरू, जिसे शीर्ष मेड़ी कहा जाता है। और धड़ कहाँ गिरा, तो वो है नौर हनुमानगढ़, जिसे कहा जाता है गोगा मेड़ी। और यहाँ गोगा मेड़ी में जो मेला बढ़ता है भाद्र कृष्ण नवमी को, जिसे गोगा नवमी कहा जाता है। वीर तेजाजी का मेला भाद्रपद कृष्ण, तो एक यहाँ ध्यान रखना, ये कृष्ण नहीं है शुक्ल, इसीलिए ये गलत है। तो कृष्ण नहीं है, यहाँ क्या होना चाहिए, शुक्ल होना चाहिए, शुक्ल। तो तेजाजी का मेला कब बढ़ता है, भाद्रपद शुक्ल दशमी को, भाद्रपद शुक्ल दशमी को तेजा दशमी, जिसे तेजा दशमी भी बोलते हैं। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक, द्वितीया से एकादशी तक शुक्ल पक्ष में मेला बढ़ता है भाद्रपद में। और पाबू जी का मेला चैत्र अमावस्या को कोलूमंड फलोदी जोधपुर में। तो इसमें गलत कौन सा हो गया, इसमें गलत है तेजा जी वाला, दो नंबर ऑप्शन इसमें गलत है। इससे संबंधित कुछ फैक्ट है तो बात करते हैं। जहार पीर या गोगा पीर के नाम से प्रसिद्ध गोगा जी का मेला समाधि स्थल गोगा मेड़ी नौर हनुमानगढ़ में भाद्र कृष्ण नवमी यानी गोगा नवमी को लगता है। और गोगा मेड़ी को क्या कहा जाता है, दूर मेड़ी भी कहा जाता है। धौलिया वीर, धौलिया गोत्र में वीर तेजाजी, धौलिया वीर के नाम से प्रसिद्ध वीर तेजाजी का मेला परबतसर नागौर में, परबतसर नागौर में भाद्रपद शुक्ल दशमी को बढ़ता है। इसी प्रकार रामसा पीर, रामसा पीर का उपनाम, रामसा पीर के उपनाम से प्रसिद्ध है बाबा रामदेव। इनकी समाधि है जैसलमेर, राम सरोवर वो तालाब के किनारे जैसलमेर, पोकरण तहसील पड़ती है। और रामदेवरा पहले नाम था इसका रुणेचा। या मेला बढ़ता है भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक। प्लेग रक्षक देवता, तो ऊंटों के देवता पाबूजी राठौड़। भारत में या राजस्थान में मारवाड़ क्षेत्र में ऊंट लाने वाले कौन है? पाबूजी राठौड़। कहां से लाए थे? श्रीलंका से। ऊंट रक्षक प्लेग के देवता, ये ऊंटों के देवता प्लेग रक्षक रायका जाति के आराध्य देव कौन है? पाबूजी। पाबूजी का मंदिर कहाँ है? कोलूमंड फलोदी जोधपुर में, जहां प्रतिवर्ष चैत्र अमावस्या को पाबूजी का मेला कब बढ़ता है? चैत्र अमावस्या को। कहां पर? कोलूमंड फलोदी में। इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ फिर मिलते हैं। अपन का वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, तो जैसे आपको पसंद आए, अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद, थैंक यू।